हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, राधे राधे जी। देखिए फ्रेंड्स, laddu gopalji के लिए आज हम इस प्यारी सी ड्रेस को बनाना बताएंगे आपको। और फ्रेंड्स देखिए, देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। ड्रेस बनाना शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाने के लिए चोली हमने बना ली है। अब देखिए, अब घेरा बनाएंगे। देखिए अब यहाँ पे हमें वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बना लेनी है। थ्री चैन बना के हमें इसी चैन में से डबल crosia बना लेना है। जितनी भी हमारी चैन है घेरे के फर्स्ट रो में हम सभी चैन में से दो दो बार डबल crosia बना लेंगे ऐसे, वन और देखिए टू। देखिए इस तरीके से, इसी तरीके से हम फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेंगे। और फ्रेंड्स देखिए, इससे नेक्स्ट रो बनाएंगे हम हर तीसरी चैन पे दो बार डबल crosia. हर तीसरी चैन पे दो बार डबल crosia बनाते हुए हमें यहाँ पे थ्री रो कंप्लीट कर लेना है। और एक हमारे हो जाएगा फोर रो हम कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे ये फोर रो कंप्लीट कर लिए हैं। फर्स्ट रो में हमने सभी चैन में से दो बार डबल crosia बना लिया था। और देखिए वन और टू और थ्री, इन थ्री रो में हमने यहाँ पे हर तीसरी चैन पे दो बार डबल crosia बनाया है। और यहाँ से मैंने ग्रीन कलर को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम ग्रीन कलर से बनाएंगे। देखिए इस कलर से बनाएंगे अब हम। वन टू थ्री, थ्री मैंने यहाँ पे चैन बना ली। थ्री चैन बना के हमें इसी चैन में से ऐसे डबल crosia बना लेना है। यहाँ पे हमारे टू डबल crosia हो गए। अब देखिए वन टू थ्री चैन बनाएंगे और फिर इसी में से डबल crosia बनाएंगे ऐसे, वन और देखिए टू, टू डबल crosia हमारे यहाँ पे हो गए इस तरीके से। अब देखिए, अब हमें यहाँ पे one two three, three chain को स्किप करना है और फोर्थ चैन में से बनाना है ऐसे। वन, वन डबल crosia इसमें से, एक और डबल crosia इसी में से बना लेंगे ऐसे। फिर देखिए वन टू थ्री, थ्री चैन और फिर इसी में से टू डबल crosia बनाएंगे, वन और देखिए टू ऐसे। फिर यहाँ पे वन और टू थ्री, थ्री चैन को स्किप करके फोर्थ चैन में से फिर से हम ऐसे ही बना लेंगे, one two, two double crosia, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से टू डबल crosia, वन टू। देखिए इस तरीके से ऐसे ही बनाते हुए हमें यहाँ पे पूरी रो कंप्लीट कर लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने रो कंप्लीट कर लिया है। देखिए अब हम यहाँ पे लास्ट में आ गए और जो मैंने यहाँ पे थ्री चैन बनाई थी उसकी यहाँ पे तीसरी चैन में से हम ऐसे स्लिप स्टिच कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से हमें पिंक कलर से बनाना है और धागे को हम यहीं से जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, मैंने धागे को यहाँ से जॉइंट कर लिया है जहाँ से हमने इसको बंद किया था। अब देखिए यहाँ पे मैंने वन सिंगल crosia बना लिया। अब हम इस तरीके से धागा लेंगे ऐसे और देखिए इसमें से हमने थ्री चैन बनाई थी वहाँ से बनाएंगे ऐसे वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से बनाएंगे ऐसे वन टू थ्री और देखिए फोर डबल crosia. फिर यहाँ पे इसमें इसके सेंटर में से लेंगे यहाँ से ऐसे, इसके नीचे से निकालेंगे, चैन में से नहीं लेंगे ऐसे। देखिए इस तरीके से। फिर यहाँ पे नेक्स्ट में इसमें जाएंगे और इसमें बनाएंगे वन टू थ्री और देखिए फोर, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से डबल crosia बनाएंगे वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia. फिर इसके सेंटर में से यहाँ से इसके नीचे से वन सिंगल crosia बना लेंगे ऐसे। देखिए इस तरीके से। एक और बना के दिखा देती हूँ मैं आपको ऐसे वन टू थ्री और देखिए फोर, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia, फिर यहाँ पे वन सिंगल crosia. तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हम ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये रो कंप्लीट कर लिया है। अब देखिए अब हमें इसको जहाँ से हमने इसको शुरू किया था, देखिए यहाँ से इसको एक बार हम यहीं से वन सिंगल crosia बना लेंगे जैसा हमने सभी में बनाया है इस तरीके से ऐसे। अब देखिए हम यहाँ पे इस तरीके से धागा लेंगे और इसके सेंटर में आ जाएंगे जहाँ पे मैंने थ्री चैन बनाई थी और देखिए ऐसे डबल crosia हम बना लेंगे। वन टू three four, four double crochet ही हम इसमें बनाएंगे जैसा कि हमने इसमें बनाया है। फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia. देखिए फिर यहाँ पे इसके सेंटर में से इस चैन में से वन सिंगल crosia बना लेंगे। देखिए इस तरीके से। फिर ऐसे धागा लेंगे, फिर नेक्स्ट में यहाँ पे बनाएंगे ऐसे वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से four double crochet, one two three और देखिए फोर, फोर डबल crosia. फिर देखिए यहाँ पे इसके सेंटर में से वन सिंगल crosia. देखिए इस तरीके से सभी में हमें पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट कर लेनी है ऐसे बनाते हुए। तो मैं आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये रो भी मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है और देखिए लास्ट में भी मैंने यहाँ पे जॉइंट कर लिया है वन चैन में से इसमें से वन सिंगल crosia. अब देखिए जैसा हमने इसको बनाया था इसी तरीके से हम नेक्स्ट रो भी बनाएंगे। देखिए ऐसे ही इसमें भी हमें ऐसे ही बना लेना है, ऐसे वन टू थ्री और देखिए फोर, फोर डबल crosia. फिर देखिए वन टू थ्री चैन और फिर इसी चैन में से four double crochet, one two three और देखिए फोर, फोर जैसा हमने इसमें बनाया था इसी तरीके से हमें सेम ऐसे ही बना लेना है। देखिए ऐसे इसी तरीके से हम रो को कंप्लीट कर लेते हैं। नेक्स्ट में भी ऐसे ही बनाएंगे, कोई भी फंदा में बढ़ाना घटाना नहीं है। टू थ्री और देखिए फोर, फिर वन टू थ्री चैन और फिर इसी में से four double crochet, one two three और देखिए फोर डबल crosia, फिर इसी में से वन सिंगल crosia. तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरीके से हम अपने इस रो को भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये रो भी मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है और अब हम यहाँ पे देखिए लास्ट में आ गए। लास्ट में हम इसको ज्वाइंट कैसे करना है, देखिए जैसा मैंने ये वन और टू और थ्री, थ्री रो हमने तीनों एक जैसे ही बनाए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। इसी तरीके से कोई भी फंदा हमने इसमें बढ़ाया घटाया नहीं है। देखिए वन टू थ्री, थ्री रो हमने ऐसे ही बनाए हैं, कोई भी फंदा हमने इसमें बढ़ाया घटाया नहीं है। अब देखिए यहाँ से हमें इस कलर को लेना है, मैंने धागे को कट नहीं किया था यहाँ से। और देखिए इस तरीके से हम इसको ऐसे जॉइंट कर लेंगे, ऐसे वन चैन बना लेंगे जिससे कि ये पक्की नोट बन जाए ऐसे। अब देखिए अब हम इसमें यहाँ पे ऐसे जो हमारी चैन है ऐसे स्लिप स्टिच करेंगे, ऐसे इन चैन में से हम सभी में से स्लिप स्टिच कर लेंगे ऐसे। देखिए सभी में से वन वन टाइम्स इस तरीके से, ऐसे ऐसे। देखिए अब हमें यहाँ पे देखिए क्या करना है, one two three four, four chain बना ली, फिर हम वापस इसी में वन सिंगल crosia बना लेंगे, फिर one two three four, four chain बना ली, फिर वन सिंगल crosia हम बना लेंगे इस तरीके से। देखिए इधर खिसकाएंगे इसको, फिर से हमें वन टू थ्री फोर चैन बनाएंगे, फिर वापस इसी में वन सिंगल crosia हम बना लेंगे। देखिए हमने फोर फोर चैन थ्री टाइम्स बना लिया इसमें। देखिए अब देखिए यहाँ पे हमारी जो चैन है नेक्स्ट सभी में से वन वन स्लिप स्टिच हम कर लेंगे ऐसे इस तरीके से। देखिए फिर यहाँ पे सेंटर में से भी वन स्लिप स्टिच और फिर नेक्स्ट में से देखिए इस तरीके से, देखिए इस तरीके से फिर हम यहाँ पे सेंटर में आ जाएंगे जैसे हमने इसमें बनाया है इस तरीके से हमें बनाना है। देखिए one two three four chain, फिर वापस इसी में वन सिंगल crosia, फिर one two three four chain, फिर वापस वन सिंगल crosia, फिर one two three four chain, फिर वापस इसी में वन सिंगल crosia. फिर देखिए जितनी भी हमारी चैन है सभी में से वन वन हम स्लिप स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। देखिए ऐसे सभी में से बना लेंगे और फिर से हम सेंटर में आ जाएंगे ऐसे। देखिए फिर सेंटर में आ गए और फिर से हमें इसी तरीके से बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बनाते हुए हम अपना रो कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स मैंने ये रो भी कंप्लीट कर लिया है, जैसे मैंने आपको बताया था इसी तरीके से आउटलाइन बनाते हुए हमने इसको कंप्लीट कर लिया है।
देखिए अब इसको हम यहाँ पे ऐसे इसमें से इस चैन में से देखिए एक सिंगल crosia बना लेंगे और धागे को यहीं पे हम कट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स सभी एक्स्ट्रा धागों को हमने कट कर दिया है और देखिए हमारे laddu gopalji ki dress बनके तैयार हो गई फ्रेंड्स। और देखिए देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। आप चाहे तो यहाँ पे एक एक ग्रीन कलर का नग भी लगा सकते हो। देखिए यहाँ पे जो हमारे ये होल बने हैं इनके ऊपर पेस्ट कर सकते हो एक एक नग को, या फिर ग्रीन कलर का यहाँ पे आप पर्ल भी लगा सकते हो उसी धागे की हेल्प से। और फिर आप चाहे तो इसको इस तरीके से भी रख सकते हो। बहुत ही सुंदर सी और प्यारी सी ड्रेस बन के यहाँ पे तैयार हुई है।